हेलो फ्रेंड्स, चलिए pre d.el.ed जो डीएलएड हुआ है कल, उसका REASONING के क्वेश्चन कर लेते हैं। REASONING के थर्टी क्वेश्चंस हैं, इसको जल्दी से देख लेते हैं। ये पेपर मुझे सेंड किया है देवेंद्र ने, देवेंद्र साहू ने। चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए फर्स्ट क्वेश्चन, एक सेकेंड, हाँ फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, बोला जा रहा है गेहूं, मक्का और अनाज के बीच क्या संबंध है। ये अनाज हो जाएगा, अनाज एक सर्कल है, अनाज के अंदर ही आता है गेहूं और अनाज के अंदर ही आता है मक्का, तो ये वाला हो गया गेहूं और ये वाला हो गया मक्का और ये वाला हो गया अनाज। सो ऑप्शन बी, बी इसका सही हो जाएगा, फर्स्ट का बी सही हो जाएगा। मैं सेट बता देता हूँ, सेट कौन सा है ये एक बार देख लेते हैं। सेट है ए, सेट ए है pre d.el.ed का set A. Okay, so first का आंसर हो जा रहा है बी। अब मैच करते चलिए। उसके बाद ये क्वेश्चन देखिए, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है ये। देखिए यहाँ आपको एक एरो दिख रहा है, एरो के अब एरो नीचे आ चुका है और उसके ऊपर क्या है, स्क्वायर है, फिर एरो फिर नीचे आ गया है, उसके ऊपर स्क्वायर एंड then cross, मतलब पहले एरो है, उसके ऊपर स्क्वायर होना चाहिए, उसके ऊपर क्रॉस होना चाहिए। अब कोई एक नया नंबर आएगा। अब इसको क्या एलिमिनेशन से कट कर, कर सकते हैं। एरो के ऊपर स्क्वायर है, फिर क्रॉस है, फिर सर्कल है, एरो के बगल में स्क्वायर, क्रॉस एंड सर्कल, यहाँ सर क्रॉस पहले आ चुका है। देखो सीक्वेंस क्या है, एरो के जस्ट ऊपर स्क्वायर है, फिर उसके बाद क्रॉस है, तो ऑप्शन बी नहीं हो सकता, ऑप्शन बी काट देना, गलत पैटर्न में है। और ये भी गलत हो जा रहा है, एरो then arrow के जस्ट ऊपर स्क्वायर होना चाहिए, तो या सी या डी में से कोई एक है। अब इसको देखें हम लोग, इसको हम लोग देखें, ये एरो उसके नीचे उसके ऊपर स्क्वायर एंड then cross है, सी या डी में से कोई एक अपना आंसर सही होने वाला है, ठीक है। यहाँ पर तो डी में क्या किया गया है ना, डी को अगर ध्यान से देखोगे तो पहले एरो लिखा है, उसके ऊपर स्क्वायर लगाया है, फिर क्रॉस लगाया है राइट साइड में, लेफ्ट में, फिर उसके बाद लेफ्ट में ओ है, तो ये थोड़ा जम नहीं रहा है। जो सही पैटर्न में अरेंज्ड है वो सी है, सी इसका सही आंसर है, बाकी व्यापम बताएगा सी है कि डी है, ठीक है। मेरे अकॉर्डिंग सी है इसका आंसर, ठीक है, मेरे अनुसार सी सही आंसर है, सी, ठीक है। अभी आप सी को लेके चलो, बाद में जब मॉडल आंसर आ जाएगा तब एग्जैक्टली पता हो जाएगा, एग्जैक्टली क्लियर हो जाएगा। थोड़ा कंफ्यूजन है, मैं इसलिए मैंने इसलिए बोला इसमें, वैसे सी इसका सही आंसर है, ठीक है, सी इसका सही आंसर है, सी, सी इसको सही आंसर है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री देखो, क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ भी थोड़ा सेम कंफ्यूजन यहाँ पर भी बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री में भी अगर हम लोग pre b.ed की बात किए ना, तो पूरा pre b.ed के REASONING के सेक्शन में पूरा मैथ्स भर दिया है, लेकिन pre d.el.ed में REASONING में एक्चुअल में REASONING है। ये जो हम लोग क्वेश्चंस देख रहे हैं तीस क्वेश्चन, तीस के तीस REASONING है, ठीक। लेकिन pre b.ed में REASONING के प्लेस पे भर दिया है वो पूरा मैथ्स।
चलिए देखिए, यहाँ सेलेक्ट करना है सुटेबल फिगर को। अब देखो पहला फिगर आपको इस तरह से दिख रहा है और यहाँ पर एरो खींचा हुआ है राइट साइड में और ये इसका नीचे है। इसको जस्ट टर्न किया है, इसको टर्न करोगे तो ऐसे अगर घुमाओ इसको इस, इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में ऐसे घुमाओ तो क्या ये ऐसे हो जाएगा घूमते साथ, और ये वाला हिस्सा ऐसे आ जाएगा, और ये जो हिस्सा है ना ये जब घूमेगा इधर आएगा तो कहीं ऐसा कुछ जाएगा, ऐसा जाएगा इसको, है ना। लेकिन इसको बाहर ना करते हुए, ये वाला हिस्सा बाहर ना करते हुए वो अंदर बनाया है। देखो बाहर को क्या कर दिया है, अंदर बना दिया है। समझ रहे हैं बात मेरा? एक सेकेंड, एक सेकेंड, रफ कर लो इसको। इसको इस तरह से हमने घुमाया है इस डायरेक्शन में, किस डायरेक्शन में घुमाया है, इस डायरेक्शन में, ठीक है। ऐसे फिगर टर्न हुआ है ऐसे करके, ठीक है, समझ रहे, रोटेशन ऐसे हुआ है, ऐसे करके रोटेट हो रहा है, इस डायरेक्शन में ऐसे घूम रहा है। तो ये जो बाहर वाला ना होके उसको क्या कर दिया गया है, अंदर बनाया गया है, ठीक है, अंदर बनाया गया है। तो इसको हम लोग इस तरह से अंदर खींच दिए, तो ये दो फिगर बन गया। अब इसके इक्विवेलेंट में यहाँ खींचो आप ऐसे, ये हो क्यों नहीं रहा, एक सेकंड रुकेगा, ठीक है। ये इस तरह से है फिगर और ये ऊपर की ओर एरो पॉइंट कर रहा है और अंदर की ओर है ये वाला हिस्सा, अंदर की ओर ये वाला हिस्सा है, ठीक है। अब देखो ये फिगर में बाहर था, ये हिस्सा बाहर था और ये वाला अंदर है, यहाँ ऑलरेडी अंदर है, तो जो नेक्स्ट रिजल्टेंट फिगर होगा वो बाहर की ओर बनेगा, वो बाहर की ओर बनेगा, ऐसे बाहर की ओर बनेगा, समझना बात को मेरा, बाहर की ओर बनेगा, ठीक। और एयर फिगर हमेशा फिगर इस साइड घूम रहा है, इधर बेंड हो रहा है, एक सेकेंड एक सेकेंड, फिगर जो है इधर ऐसे बेंड हो रहा है इस डायरेक्शन में, तो एरो अब इधर बन जाएगा, ये वाला एरो, तो फिगर ऐसे, या तो ऑप्शन ए इसका सही होने वाला है, ठीक है, या ऑप्शन सी सही होने वाला है, ठीक। अब इन दोनों में से कोई भी सही हो सकता है, ऑप्शन सी भी सही हो सकता है। और सी ना होने के पीछे एक कारण ये है, ए इसका सही आंसर होना चाहिए, सी ना होने के पीछे कारण क्या है, ये जो आउटर वाला पोर्शन है, ये वाला पोर्शन, ये पेन का कलर अच्छे से नहीं दिख रहा है, एक सेकंड रुकिए, ये वाला जो पोर्शन है ये वाला, ये अंदर की ओर बना है इसमें, इसलिए सी नहीं होना चाहिए, ए ही इसका सही आंसर होना चाहिए। अब देखते हैं व्यापम क्या लेता है, एक दो क्वेश्चंस में कंफ्यूजन था, ठीक है, एक बार फिर से देख लो। और क्वेश्चन नंबर टू का आंसर सी है, क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर ए है, ठीक। अब क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ मैं लिखता हूँ ई क्यू, ध्यान से देखते जाना, ई क्यू फिर F S H W K A O. देखो मैं नंबर लिख देता हूँ, ई का जो नंबर है वो फाइव है, पांच नंबर पे आता है, क्यू जो है वो सत्रह नंबर पे आता है, यहाँ लिख दे रहा हूँ सत्रह नंबर पे आता है। अब यहाँ पर लिखूंगा तो एकदम कचरा हो जाएगा, यहाँ पर थोड़ा इसको यहाँ पर डिटेल में लिखना चाहिए मेरे को, एक सेकंड रुकिए। अगर आप अल्फाबेट सीरीज देखोगे तो ई का नंबर आता है फाइव, क्यू का नंबर आता है सत्रह, एफ का नंबर आता है सिक्स, एस का है उन्नीस, ओके, एच का एट है, डब्ल्यू का ट्वेंटी थ्री है, के का है ग्यारह और एक का ए का है वन। अब देखो यहाँ पर किस तरह से चल रहा है, पाँच plus one six, six plus two eight, eight plus three eleven, eight plus three eleven. तो जो अगला होगा प्लस फोर कर दो, प्लस फोर मतलब ग्यारह प्लस चार हो जाएगा पंद्रह, पंद्रह नंबर में जो होगा वो यहाँ आपको लिखना है, तो ओ होता है पंद्रह नंबर पे ओ। ओके, अब आगे देखो सेवनटीन प्लस टू है nineteen, seventeen plus two nineteen, seventeen plus two हो गया नाइनटीन, नाइनटीन प्लस थ्री हो गया है ना फोर, प्लस फोर, प्लस फोर हो गया तेईस, नाइनटीन प्लस फोर हो जाएगा। फिर आगे देखें डब्लू से ए चलते हैं, डब्लू के बाद देखोगे तो तेईस है, तेईस के बाद चौबीस आएगा, पच्चीस आएगा, छब्बीस, फिर एक आ जाएगा, तो प्लस फोर फिर जा रहा है। अब ये तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया, टू के बाद प्लस फोर गया, प्लस फोर गया, अब अब क्या हो सकता है, दो ही ऑप्शन हो सकते हैं, या तो ओ एफ होगा है ना, या तो ओ एफ होगा या तो ओ बी हो गया। तो ओ तो आ चुका है, एक सेकंड, यहाँ पर ओ तो आ चुका है, ओ तो आ चुका है ना, या तो एफ आएगा या तो बी आएगा। अब ए के बाद हम लोग कितना बढ़ाएं, प्लस टू बढ़ चुका है, प्लस फोर बढ़ चुका है, प्लस फोर बढ़ चुका है। अब ए से हम लोग ए से हम लोग कितना प्लस फाइव बढ़ा दें, ये तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया क्वेश्चन में यहाँ पर। या तो इसको प्लस थ्री बढ़ना था, ये प्लस थ्री बढ़ता तो यहाँ प्लस टू बढ़ा, प्लस थ्री बढ़ा, प्लस फोर बढ़ा, तो प्लस फाइव बढ़ा देते। तो चलो बढ़ा के देखते हैं, प्लस फाइव बढ़ा के देखें, प्लस फाइव करके देखें तो यहाँ पर ए का नंबर एक है, तो आप पाँच आगे बढ़ाओ, पाँच आगे बढ़ाएं तो ए के बाद आता है बी, सी, डी, ई और एफ होगा पांचवा नंबर पे, तो एक दो तीन चार पाँच। तो यहाँ पर एफ अगर पांचवें नंबर पे लगा रहे हैं तो ये पैटर्न तो जस्टिफाई नहीं कर रहा है, पहले दो बढ़ा, फिर चार बढ़ा, फिर चार बढ़ा, फिर अब पांच बढ़ रहा है। या तो इसको तीन होना चाहिए था यहाँ पर, यहाँ पर क्या होना चाहिए था, तीन होना चाहिए था। यहाँ पर ये, ये कौन सा कलर आ गया, एक सेकंड, यहाँ पर तीन होना चाहिए था, तो ये दो बढ़ा, फिर तीन बढ़ा, फिर चार बढ़ा, फिर पांच बढ़ा, इस तरह से पैटर्न जम जाता। ठीक है, ये तो थोड़ा सा फिर से विवादित क्वेश्चन हो गया। अगर ओ एफ आंसर है तो किस पैटर्न पे है, किसी को अगर पैटर्न अच्छे से मिल गया हो तो कमेंट करना, यहाँ पर कहाँ पर मेरे से गलती हो गई कमेंट करके बताना, मैं एक बार इसको और रिव्यू करूंगा ये क्वेश्चन फोर को। अब मुझे कमेंट करके बताना आप लोग, मैं इसको एक बार रिव्यू करूंगा।
ठीक है, जिनको भी आंसर मिला हुआ कमेंट करके बताना। वैसे इसका आंसर ओ एफ होना चाहिए अगर plus two, plus three, plus four और प्लस फाइव के साथ पैटर्न बनता, लेकिन हो क्या रहा है, प्लस टू हो रहा है, फिर प्लस फोर बना, फिर अगेन प्लस फोर बना, फिर अगेन फिर प्लस फाइव बन रहा है। तो देखो क्यू के बाद एस जा रहे हो तो प्लस टू हो रहा है, एस के बाद डब्ल्यू जा रहे हैं तो प्लस फोर हो रहा है, डब्ल्यू के बाद के जा, ए जा रहे हैं तो प्लस फोर हो रहा है, ठीक है। उसके बाद अच्छा टी एल के साथ एक टी और एल भी जमा हुआ है ना, उसको भी चेक कर लेते हैं। चलिए उसको भी लगे यहाँ चेक कर लेते हैं। ये देखो, देखो इस क्वेश्चन को मैंने फिर से लिख दिया है। अब नंबर एक बार नंबर देखोगे तो ई का पांच है, क्यू का सत्रह है, एफ का छह है, एस का उन्नीस है, एच का एट, डब्ल्यू का तेईस, के का ग्यारह, ए का एक, ओ का पंद्रह, एफ का सिक्स, टी का बीस और एल का बारह मैंने लिख दिया है। अब देखोगे ये वाला देखोगे यहाँ पर जो फर्स्ट में है E F H K O T, ये वाला पोर्शन को देखो आप लोग, ठीक। पांच में प्लस वन किया तो सिक्स आया, सिक्स में प्लस टू किया तो आठ आया, आठ में प्लस थ्री किया तो इलेवन आ रहा है ना, आठ और दो दस और एक ग्यारह, ग्यारह में हम लोग प्लस फोर कर रहे हैं, प्लस फोर कर रहे हैं तो पंद्रह, और पंद्रह में प्लस फाइव कर रहे हैं तो आ रहा है बीस, ओके। उसके बाद देखो सत्रह में प्लस टू किया तो उन्नीस आ रहा है, उन्नीस में सत्रह के बाद अट्ठारह और, और एक करेक्ट है, उन्नीस में प्लस चार कर रहे हो तो आ रहा है तेईस, उन्नीस के बाद बीस, फिर इक्कीस, बाईस, तेईस, चार आ रहा है, चार ऐड करने पे। अब तेईस में फिर चार ऐड करो तो जाएगा सत्ताईस, सत्ताईस का मतलब ये हो जाएगा, जेड के बाद क्या आता है, ए आता है, तो हो जाएगा प्लस फोर अगेन। अब इसमें हो रहा है प्लस फाइव और इसमें अगेन हो रहा है प्लस सिक्स, तो पैटर्न यहीं पर गड़बड़ आ रहा है। यहाँ पर प्लस थ्री होना चाहिए था, ये वाला जो नंबर है ना ये गलत है, ये प्लस थ्री होना चाहिए था, लेकिन वो गलती से आ गया है प्लस फोर वाला कंसेप्ट। तो इस पे दावा पत्ती लगाया जा सकता है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो, जिनका गलत हुआ है वो दावा पत्ती लगा सकते हो, ठीक, जिनका गलत हुआ है दावा पत्ती लगा सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो और इसको एक व्हाइट पेज में लिख लेना दावा पत्ती लगाते समय, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये क्वेश्चन का आंसर वैसे ओ एफ सही है, ओ एफ सही है, जिसका ओ एफ है वो सही है, ठीक, लेकिन लॉजिकली यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन कौन सा हो गया, ये वाला क्वेश्चन है ना। अब इसमें बोला गया है एफ अच्छे प्रशासक, गुड एडमिनिस्ट्रेटर, ई इंजीनियर और जी वाला ऑनर है, तो ये वाला हो गया इंजीनियर। अब क्वेश्चन बोला गया है आ, कौन सा संख्या उन मालिकों को इंगित करता है जो ना इंजीनियर है ना प्रशासक है। तो मालिक वाला कौन सा है, जी, जो ना इंजीनियर है, ये टू जो है ना ही है इंजीनियर है और ना ही ये एडमिनिस्ट्रेटर है, तो हो जाएगा टू। टू किसमें आया है, सी में, सी इसका सही आंसर है, ठीक। फिर उसका एक मिरर इमेज दिया हुआ है। मिरर इमेज के लिए क्या करना है पता है आपको, ये पेज को टर्न करना है, ये पेज को पलटना है। जैसे पेज संख्या क्या है, ये पेज संख्या छियालीस है, तो आपको सैंतालीस पेज नंबर पे जाना है, छियालीस के जस्ट बाद। और इसको उल्टा जो दिख रहा होगा, जे यू एन ई को उल्टा ट्रेस करोगे तो वही आंसर है, ठीक है। मिरर इमेज ऐसे ही किया जाता है, इस पेज को उल्टा पलटना है और ट्रेस करना है, तो ट्रेस करोगे तो वही इसका मिरर इमेज बनेगा। वैसे सी इसका सही आंसर है। अब आगे देखो, यहाँ पर देखो आपको नेक्स्ट पता करना है। पहले के देखो, पहले में क्या है, इस तरह से एरो डाउनवर्ड है और उल्टा यू लिखा हुआ है, तो इसका अपोजिट क्या हो गया, सीधा यू और एरो इसमें लगा दिया, सीधा यू और ये एक सीधी लाइन। अब आपको इसमें दिख रहा है, इस, इसको देखो, ये ऐसा है और उल्टा यू है, तो आपका जो अगला फिगर बनेगा वो सीधा यू बनेगा और यू में रहेगा एरो का साइन, और ये जो लाइन था उसके लिए आपको एक लाइन खींच देना, तो ये सही आंसर है। सीधा यू मतलब सीधा यू और उसमें एरो, सीधा यू और उसमें एरो डाउनवर्ड होगा, सॉरी एरो डाउनवर्ड। देखो यहाँ पर एरो नीचे है तो एरो ऊपर ऊपर था, यहाँ ऊपर है तो एरो नीचे बनेगा, नीचे ऐसे बनेगा, ठीक है। डी सही आंसर होगा, डी डी आंसर होगा, ठीक है। बस ये एरो का खेल था, इसमें कुछ खास नहीं है। अब देखो, in a Republic Day in any year happens to be on Thursday, which day will be Independence Day, ठीक है। अब इसमें देखो लीप ईयर और और नॉट लीप ईयर के बारे में बात नहीं किया, मतलब लीप ईयर और सामान्य साल की बात नहीं किया है, ठीक है। लीप ईयर और नॉर्मल ईयर, लीप ईयर में प्लस टू होता है और नॉर्मल ईयर में प्लस वन होता है, तो इसको ज्ञात नहीं किया जा सकता, ठीक है। किसी यदि किसी गण, वर्ष गणतंत्र दिवस गुरुवार को मनाया जाए तो स्वतंत्रता दिवस किस दिन मनाया जाएगा, तो ये ज्ञात नहीं किया जा सकता, ठीक है। अगर क्वेश्चन में मेंशन होता लीप ईयर है, उस साल लीप ईयर है या उस साल नॉर्मल ईयर है, तब हम कुछ कर सकते थे, यहाँ पर कुछ मेंशन नहीं है, तो ये क्वेश्चन नंबर डी का कांट भी नोन हो जाएगा, ज्ञात नहीं किया जा सकता। अब इसे बोला गया वह आकृति को चुने जो अन्य से भिन्न है। अब इसको अगर आप देखोगे तो दो दो साइड है, इसमें तीन साइड है, इसमें कितने साइड है, तीन साइड है, लेकिन ये वाला फिगर में कोई साइड नहीं है, ये ओवल है, ओवल में कितना साइड है नहीं पता, तो यही भिन्न है, ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक। फिर उसके बाद देखें दो की घात तीन भागित चार, तो दो की घात तीन का मतलब क्या होता है, दो गुणा दो गुणा दो बटे चार, तो ये दो और ये चार कट गया, तो आंसर टू, मतलब सिंपल सिंप्लीफाई हो रहा है ये। चार की घात चार भागित आठ, तो चार गुणा चार गुणा चार गुणा चार बटे आठ, ठीक है। तो चार एकम चार दूनी दो एकम दो दूनी, तो चार चौक सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है। तो नॉर्मल मल्टीप्लाई ही हो रहा है। तो अब इसको सॉल्व करना है, छह की घात दो गुणा छह की घात दो भागित चार, तो छह गुणा छह चार से काट दो तो दो तिया, फिर अगेन दो तिया, तीन तिया नौ, नौ आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, नौ आंसर होगा, सिंपल क्वेश्चन था। इसको देखो, नौ को सात से गुणा करो तिरसठ आया, यहाँ लिखा। सात को दो से गुणा किया, आंसर यहाँ लिखा। दो को पंद्रह से गुणा किया, आंसर यहाँ लिखा। पंद्रह को नौ से गुणा करो, यहाँ आंसर लिखो, तो एक सौ पैंतीस सही आंसर है। पंद्रह नहीं है, एक सौ पैंतीस। समझ में आया क्या? नौ को सात से गुणा किया और आंसर यहाँ पर लिख दिया। साइकिल देखो, साइकिल कैसे चल रहा है, ऐसे साइकिल चल रहा है, इस तरह का साइकिल चल रहा है। साइकिल मतलब चक्रण, चक्र। सात को दो से गुणा किया, आंसर यहाँ लिखा। दो को पंद्रह से गुणा किया, आंसर यहाँ लिखा। पंद्रह को नौ से गुणा किया, आंसर यहाँ लिखा। एक सौ पैंतीस, ऑप्शन सी। ठीक है, अब इसको देखो, आर्मी को कोड किया गया है ए एस ओ बी से। आर्मी को यहाँ पर देखो, आर्मी लिख रहा हूँ, A R M Y, army को कोड किया गया है ए एस ओ बी से, ए एस ओ बी। ठीक है, अब इधर देखो, अब ए में कुछ नहीं पर प्लस जीरो करो तो जीरो करोगे तो वन प्लस जीरो जीरो ही होगा, तो ए का ए आ रहा है। ठीक है, आर में प्लस वन कर दो, प्लस वन, तो आर का नंबर जो भी होता है प्लस वन करोगे तो एस आएगा, आर के जस्ट बाद एस। एम के दो बाद ओ आता है, एम के एम एन ओ दो बाद आता है, वाई के बाद जेड आएगा, जेड के बाद ए आएगा, ए के बाद बी, तो प्लस थ्री। तो ये लॉजिक है, जीरो ऐड करो, वन ऐड करो, टू ऐड करो, थ्री ऐड करो। अब आपको जज का निकालना है, जे यू डी जी ई, तो जे का तो जे ही होगा, जे का जे ही होगा, यू के जस्ट बाद क्या आता है, यू वी, यू के बाद क्या आता है वी, ठीक है, यू के बाद क्या आता है वी, तो जे वी से स्टार्ट होगा, तो इसमें जे नहीं है, इसमें जे नहीं है, इसमें जे है और इसमें जे है, बी बी या डी में से कोई होगा, तो ये वाला आंसर है बी। ठीक है, बी आंसर हो जाएगा। Which word does not belong to the other? Lion, leopard and tiger same family से बिलोंग करते हैं। लायन, लेपर्ड और टाइगर, और तीनों के तीनों कार्निवोर्स हैं। एलिफेंट हर्बीवोर्स है, शाकाहारी है, तो एलिफेंट इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। तेरह का हो जाएगा बी, तेरह का क्या हो जाएगा बी। फोर्टीन देखो, अगर हॉट को जीएसएन के रूप में कोड किया गया है, हॉट को कोड किया गया है जी ए जी एन एस के रूप में, जी एन एस के रूप में कोड किया गया है, तो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि, तो ध्यान से देखोगे तो सिर्फ माइनस वन हो रहा है, एच के जस्ट पहले जी है, ओ के जस्ट पहले एन है, टी के जस्ट पहले एस है, तो बस माइनस वन कर देना है। तो देखो कोल्ड को आपको सॉल्व करना है, कोल्ड को, तो सी के जस्ट पहले क्या आता है बी, और बी वाला एक ही ऑप्शन दिख रहा है, यही आंसर हो जाएगा। ओ के जस्ट पहले एन आता है, एल के जस्ट पहले के आता है और डी के जस्ट पहले सी आता है, तो बी एन के सी, ठीक है, ऑप्शन ए हो जाएगा। बहुत आसान क्वेश्चन था ये।
अब इसको देखो, अभी तो नॉर्मल सॉल्व करने वाला चीज़ है, इसको सॉल्व किया जा सकता है बहुत आसानी से। यहाँ पर आपको प्लस माइनस पुटअप करना है, ठीक है, करके देखो जैसे इसने सॉल्व किया है बी के साथ, तो चलो अपन बी को ही सॉल्व करके देख लेते हैं। तो 40 भागित पहले स्टार की जगह भाग लगाना है, फिर दो है, फिर अगले स्टार के जगह धन लगाना है, फिर धन के बाद दो के बाद चार है, चार लगाओ, फिर स्टार है, स्टार की जगह इक्वल लगाओ, तीन गुणा आठ, तीन गुणा आठ करके देखो, चालीस में दो भाग कर दो बीस आएगा, बीस में चार जोड़ दोगे तो चौबीस हो जाएगा, बराबर आठ तिया चौबीस, तो यही आंसर सही है, बी सही है, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन है। अब इसको देखोगे, त्रिभुज, चतुर्भुज और वर्ग के बीच संबंध को सबसे अच्छा चित्रित किया जा सकता है, त्रिभुज, चतुर्भुज और वर्ग, ठीक, त्रिभुज, चतुर्भुज, वर्ग। देखो चतुर्भुज और वर्ग में रिलेशन है, क्वाड्रिलेटरल के अंदर स्क्वायर आता है, क्वाड्रिलेटरल एक बड़ा फैमिली है, उसके अंदर क्या आ जाएगा, स्क्वायर, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल के अंदर ही स्क्वायर आएगा, तो इसका डायग्राम ऐसे बनेगा। एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, हम्म, इसका आंसर हो जाएगा डी, ऑप्शन डी करेक्ट है, डी। देखो कैसे डी गलत सही हो रहा है बता दो। ये क्या है, रिप्रेजेंट कर रहा है चतुर्भुज को, चतुर्भुज के अंदर आता है स्क्वायर, ठीक है, चार भुजा वाला, चतुर्भुज के अंदर रेक्टेंगल भी आएगा, आयत भी आएगा, चतुर्भुज के अंदर पैरेललोग्राम भी, सब आएंगे। और ये जो ट्रायंगल है तीन भुजा वाला वो बाहर रहेगा। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ट्रायंगल को, तीन भुजा वाला। ये क्या है, वर्ग है, वर्ग। और ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, चतुर्भुज को, ठीक है। सो ऑप्शन डी करेक्ट होगा, डी सही है, डी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, एक सेकंड। अंग्रेजी वर्णमाला में बाई ओर से, मतलब फ्रॉम लेफ्ट, लेफ्ट से, तो आप A B C D E ऐसा लिखते लिखते एल तक पहुंचो, लेफ्ट से गिनो, एक दो, लेफ्ट, ये लेफ्ट है ना, इधर लेफ्ट है, इधर राइट है, इधर लेफ्ट है ना, और इधर क्या है, राइट है, ठीक है, राइट है। तो लेफ्ट से गिन रहे हो आप, तो एक दो तीन करके एल का नंबर बारह नंबर आएगा, है ना। एल कहाँ पर आता है, बारह नंबर पे, ठीक है, एल बारह नंबर पे है, तो ए सही आंसर हो जाएगा। अब देखो यहाँ पर दिया है एस का मतलब माइनस है, क्यू का मतलब मल्टीप्लाई है, आर का मतलब डिवीजन है, पी का मतलब धन है। तो सॉल्व करना है तो आसानी से हो जाएगा। एक पी की जगह आप लिखोगे व्हाट, पी का मतलब है धन, तो एक धन पैंतालीस, आर का मतलब क्या है, भागित है, दो, क्यू का मतलब क्या है, गुणा है, दो, एस का मतलब है माइनस चार। इसको सॉल्व करोगे तो one plus forty five divided by two multiply two minus four, ये टू टू कट गया, पैंतालीस और एक छियालीस हो गया, छियालीस में चार घटा देना, बयालीस आंसर आ जाएगा, ऑप्शन बी, बी सही है, ठीक है, बी। अब ये क्वेश्चन फिर से गलत है, एट सेवेंटी नाइन, नाइनटीन क्वेश्चन फिर से गलत है, ये उन्नीस वाला क्वेश्चन फिर से गलत है। इसको मैं थोड़ा ढंग से आपको करके दिखा दे रहा हूँ। लॉजिक क्या बन रहा है, लॉजिक ये बन रहा है, मैं यहाँ से चालू करता हूँ, देखो 586 का 9 कैसे आ रहा है, आठ और छह को जोड़ो, पांच घटा दो, ये 586 को देखो, 586 से 9 कैसे आ रहा है, ये आठ और छह को जोड़ना है आपको, क्या करना है, आठ और छह को जोड़ना है और पांच घटा देना है। तो आठ और छह को जोड़ो कितना आ जाएगा, आठ दो दस हो गया, आठ दो दस चार चौदह, चौदह में पांच घटा दो नौ आंसर आ गया। समझ में आया। उसी प्रकार छह सौ पच्चीस को देखो, छह सौ पच्चीस से एक कैसे आ रहा है, पांच और दो को जोड़ो, पांच और दो को जोड़ो और छह घटा दो, तो पांच और दो सात हो गया, सात में छह गया एक। समझ में आया। लेकिन ये नहीं जम रहा है, एट सेवेंटी नाइन का नाइन नहीं आएगा, एट सेवेंटी नाइन का नाइन आठ होगा, बल्कि वो गलत छपा है, वो क्या करके दिखा देता हूँ। एट सेवेंटी नाइन से वो नाइन लिखा है लेकिन एट आएगा, देखो क्वेश्चन गलत है। सात और नौ को जोड़ो, सात और नौ को जोड़ो और आठ घटा दो, सात और नौ कितना हो जाएगा, नौ और एक दस, नौ और एक दस और सोलह हो जा रहा है ना, सोलह हो जा रहा है, सोलह में आठ घटाओगे तो आठ आएगा, आठ आएगा ना कि नौ, आठ आएगा ना कि नौ। और ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है, ये किसी एग्जाम में आया वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उस क्वेश्चन में यहाँ पर आठ लिखा हुआ है। तो इस लॉजिक से ये क्वेश्चन बनेगा, आंसर गलत है ये, उस हिसाब से सॉल्व करें, मतलब क्वेश्चन ही गलत है ये। अगर उस हिसाब से सॉल्व करें तो यहाँ थोड़ा रफ कर लेते हैं, उस हिसाब से सॉल्व करें तो हमारा क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, इसको आप दावा पत्ती लगा सकते हो, व्हाइट पेज में लिख लेना इस तरह से ये बन रहा है करके, और दावा पत्ती लगा लेना। सात सौ पचासी का आपको निकालने बोला है, तो आठ और पाँच को जोड़ो, आठ और पाँच को जोड़ो, आठ और पाँच को जोड़ो, सात घटाओ, आठ हो गया दो दस तीन तेरह, तेरह में सात घटा दो तो कितना आ जाएगा छः, तेरह में सात घटाओगे तो छः, छः आंसर आएगा। वैसे अगर व्यापम यही आंसर लेता है, व्यापम यही आंसर लिया तो दावा पत्ती लगा सकते हो, ठीक। उन्नीस में डाउट है, मैंने दो तीन क्वेश्चन आपको बता दिया है किसमें किसमें दावा पत्ती लग सकता है, तो आप लोग क्या करो, इसको कहीं लिख के रख लो, मॉडल आंसर आने के बाद दावा पत्ती लगा सकते हो, व्हाइट पेज में सॉल्यूशन लिख लेना, इस तरह से ये बन रहा है करके।
चलिए अगला क्वेश्चन बी की, बीसवें की तरफ चलते हैं। इसमें बी प्लस टू करेंगे तो डी आ जाएगा, बी के बाद सी और डी प्लस टू कर रहे हैं ना, प्लस टू, डी में प्लस टू किए तो डी के बाद ई एफ प्लस टू करने से एफ आ रहा है, एफ में प्लस टू कर दो तो जी एच, एच से चालू हो जाएगा, और एच में प्लस टू करोगे तो एच के बाद आई जे प्लस टू चल रहा है, के के बाद एम, के के बाद आई जे के एल एम प्लस टू यहाँ भी हो रहा है, प्लस टू यहाँ भी हो गया, एम के बाद एन ओ प्लस टू यहाँ भी हुआ है, ओ के बाद प्लस टू करो M N O P Q, Q आ जाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा एच क्यू क्यू, सब में प्लस टू हुआ है, ठीक है। बी का प्लस टू डी, डी से दो आगे एफ, एफ से दो आगे एच, एच से दो आगे जे, के के प्लस टू करोगे तो एम, एम को प्लस टू करोगे मतलब दो आगे जाओगे तो ओ, ओ से दो आगे जाओगे तो क्यू, क्यू से दो आगे जाओगे तो एस आ रहा है क्या, I J K P Q R S, yes correct है, तो सही है answer H Q Q correct है। अंग्रेज, अब इसको देखो, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इसको जब पंच पंच करके मोड़ोगे ना, मतलब यहाँ पर क्या करना है, यहाँ से इसको मोड़ देना है कागज को, ये कागज मोड़ोगे तो ये ऐसे बन जाएगा फिगर, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसको बना के देख सकते हो आप लोग, ऐसा फिगर है, यहाँ से इसको ऐसा मोड़ा जा रहा है, ये क्वेश्चन है, यहाँ पर ऐसे बना हुआ है और यहाँ पर ऐसे बना हुआ है। जब इसको मोड़ोगे तो ये वाला हिस्सा ऐसे घूम जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी सही आंसर है। फिर क्या है बाईसवा, बाईसवा देखो, ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट को दर्पण पर देखोगे आप लोग, ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट कैसे दिखता है एक बार बना देता हूँ। ग्यारह, इसको इसको एग्जाम में कैसे बनाना था ये भी बता रहा हूँ। यहाँ बारह है और यहाँ कहीं ग्यारह होगा, ये ग्यारह होगा, एक सेकेंड रुकिए जरा, यहाँ कहीं पर ग्यारह होगा, ये ग्यारह है और ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट बोल रहा है तो ये हो जाएगा नौ। तो बड़ा वाला जो हैंड है वो नौ के पास होगा और जो छोटा वाला हैंड है वो ग्यारह के पास नहीं होगा, बल्कि जस्ट बारह के एकदम पास में होगा, ग्यारह और बारह के बीच में होगा। अब इसको घुमाओगे तो इसको पेज को एक पेज पलट लो, जैसे आप लोग कौन से पेज में हो, छियालीस में हो ना, तो छियालीस के जस्ट पहले चले जाओ, एक पेज पलटो, जो उसका परछाई दिख रहा होगा पीछे से उसको ट्रेस कर लो तो आंसर बन जाएगा। अब अब यहाँ पर तो मैं कंप्यूटर में ट्रेस नहीं कर सकता, तो मैं इसका इमेज बनाऊंगा, मिरर इमेज। तो ये बारह हो गया, ये हो गया तीन, ये जो बड़ा हैंड है ना इधर है वो जस्ट इधर घूम जाएगा तो तीन की तरफ आ जाएगा, मतलब सवा बारह बज रहा होगा, पैंतालीस का सवा बारह हो जाएगा। और ये वाला जो हैंड है जो बारह के करीब में है वो ऐसे घूम जाएगा, तो यहाँ पर आएगा बारह बज के पंद्रह मिनट आंसर होगा, बारह बज के पंद्रह मिनट, ऑप्शन बी, ठीक है। मिरर इमेज जो है या दर्पण इमेज है, इसको बनाने के लिए कुछ नहीं करना होता, पेज को जस्ट उलट देना है आपको, पेज को जस्ट उलट देना है और जो उसका पीछे परछाई या शेडो जो छपका छपा हुआ है, ठीक है, जो उभरा हुआ है, उसको ट्रेस करो तो उल्टा इमेज बन जाता है।
अब देखो which of the following response would be the meaningful order following ascending order. Ascending order में अरेंज करना है। ये छह बज के पैंतालीस मिनट है। अगर आप लोग घड़ी देखोगे जो रेलवे में लगा होता है, रेल वाला घड़ी, उसमें एक से चौबीस तक की संख्या लिखे होते हैं ना, एक दो तीन चार पाँच छह करके, तो इसको भी अरेंज करना है। छह बज के पैंतालीस मिनट पहले आएगा, उसके बाद तेरह बज के पैंतीस मिनट होगा, उसके बाद उन्नीस बज के तीस मिनट, ये शाम का हो गया है ना, मतलब साढ़े सात बजे, ये साढ़े सात बजे हो गया शाम का, ये तेरह पच्चीस मतलब एक बज के पैंतीस मिनट हो गया है ना, और ये बीस बज के जीरो जीरो मतलब आठ बज गया। तो छः तेरह उन्नीस बीस, छः तेरह उन्नीस बीस मतलब हो गया A C B D, A C B D, A C B D, option D, A C B D, option D correct है, ए सी बी डी। फिर पहुंच गए चौबीस नंबर पे। Deepak placed his watch on the table, on the table such a way that 6 PM the hour hand points to the south. Hour hand घंटे वाला जो हैंड है, घंटे वाला जो सुई है, अच्छा छह कैसे बजता है, एक बार छह बजा लेते हैं घड़ी में। छह कैसे बजेगा, जब छह बजेगा ये जो छोटा वाला हैंड है ना, ये छोटा वाला हैंड ये छह की तरफ रहेगा, और जो बड़ा वाला हैंड है, जो घंटे वाला सुई है, वो बारह के पास रहेगा, है ना। ऐसा ही तो छह बज, ऐसा ही तो घड़ी होता है। अब आपसे पूछा जा रहा है the hour hand points the south, ये साउथ है, इधर साउथ है तो डेफिनेटली ये नॉर्थ होगा, समझ रहे हो, ठीक है। बोला क्या जा रहा है, the hour hand points to the south. Hour hand मतलब ये जो घंटे वाला हैंड है, ये घंटे वाला जो है, हैंड है, है ना, घंटे की सुई जो है, ये घंटे की जो सुई है वो साउथ की डायरेक्शन को पॉइंट कर रहा है। तो in which direction the minute hand, अच्छा मैं थोड़ा उल्टा कर रहा हूँ क्या, ये मिनट हैंड है और ये घंटे का, मैं उल्टा कर रहा हूँ, एक सेकंड रुकिए, एक सेकंड रफ कर लें थोड़ा इसको, मैं उल्टा कर रहा हूँ, मैं कलर चेंज कर लेता हूँ ताकि थोड़ा दिखे। देखो क्या बोल रहा है, the hour hand, hour hand घंटे वाला जो सुई है, ये वाला घंटे वाला सुई होता है, ये घंटे वाला सुई है जो छोटा वाला है, जो छह बज के बता रहा है, हर एक घंटे में जो मूव कर रहा है, और ये वाला मिनट हैंड है। तो क्या बोल रहा है, जो घंटे वाला सुई है, ठीक है, जो घंटे वाला सुई है, the hour hand points the south, ये साउथ पॉइंट कर रहा है, ये साउथ पॉइंट कर रहा है। तो आपसे पूछा जा रहा है in which direction the minute hand point, in which direction the minute hand will point at 9 PM। अब ये साउथ है तो डेफिनेटली इधर नॉर्थ होगा, ये ईस्ट होगा, इधर ईस्ट है, इधर वेस्ट है। अब आपसे पूछा जा रहा है in which direction the minute hand will point at 9। जब मिनट हैंड 9 की ओर होगा, मिनट हैंड 9 की ओर होगा तो बजा दो रात नौ बजे, नौ बजे की बात कर रहा है तो नौ बजा लेते हैं। ये हो गया बारह और ये हो गया नौ, तो यहाँ पर ये छोटा वाला आपका आवर हैंड है, ये वाला मिनट हैंड है। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि रात को नौ बजे, रात को नौ बजे, नौ बजे मिनट की सुई किधर होगी? तो नॉर्थ ही होगी, नॉर्थ, नॉर्थ साइड है, मिनट सुन, ये मिनट हैंड है, ये इधर नॉर्थ है, तो नॉर्थ साइड होगा भाई, ठीक, नॉर्थ है ना, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये हो गया वेस्ट और इधर है ईस्ट। तो अगर नौ बजा है तो ये मिनट हैंड है, मिनट हैंड किधर पॉइंट करना, नॉर्थ की, और नॉर्थ सही होगा आंसर, ऑप्शन ही करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये समझ में नहीं आया तो कमेंट कर देना, चौबीस वाला क्वेश्चन मैं एक बार डिटेल में बता दूंगा, कमेंट करना, चौबीस वाला समझ में नहीं आया होगा तो मैं बता दूंगा। अब देखो अगला क्वेश्चन पच्चीस की तरफ चलते हैं। U is the son of V, U क्या है, सन है, यू जो है सन है वी का, वी का लड़का है यू, ठीक है, यू जो है सन है वी का। X is Y's mother and wife of U, U की वाइफ है एक्स, यू की वाइफ है एक्स, ध्यान समझना क्या बोला गया है, X is Y's mother, X जो है वाई की मम्मी है, ये वाई हो गई, वाई की मम्मी एक्स है जो कि वाइफ है यू की, इस तरह से पैटर्न बन रहा है। ठीक है, यू क्या है, हस्बैंड है, एक्स वाइफ है, यू हस्बैंड, एक्स वाइफ और उनका बच्चा है वाई। लेकिन अभी अब क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वी और एक्स के बीच क्या संबंध है, तो आपको ये नहीं पता कि वी जो है आ, मेल है या फीमेल है, नहीं पता। तो वी का अभी पता ही नहीं है कि वो मेल है कि फीमेल है, तो आप नहीं बता सकते। अब वी और एक्स बहन नहीं है, चाची भी नहीं है, या तो सास ससुर हो सकते हैं, है ना, या तो एक्स की ये मतलब ये एक्स है, वी उसका ससुर होगा या सास होगा, तो ससुर भी नहीं कह सकते, ससुर अगर यहाँ ऑप्शन में ससुर या सास होता ना तो आंसर बी सही होता। तो आपको लगाना है ऑप्शन डी, अपर्याप्त डेटा, इनसफिशिएंट डेटा। समझ में आया क्या ये चीज? नहीं समझ में आया? वी के बारे में वी का जेंडर डिसाइड नहीं हो पा रहा ना कि वी क्या है, वी क्या है, मेल है कि फीमेल है। जैसे बोला गया है कि वी का बेटा यू है, तो ये बेटा से समझ में आ गया कि यू तो लड़का है, लेकिन वी के बारे में नहीं पता चल रहा ना कि मम्मी है कि पापा है, ये क्लियर नहीं हो रहा है। ठीक है, तो डेटा क्या है, इनसफिशिएंट है। डी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़े। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक छोटा सा ट्रिक है, वो ट्रिक मेरे को याद नहीं आ रहा, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं लॉजिकली लॉजिक लगा के इसको सॉल्व कर लिया। देखो लॉजिक कैसे लगाया, क्वेश्चन में पूछा गया है अपोजिट ऑफ सिक्स, सिक्स के अपोजिट में, तो सिक्स का एडजेसेंट टू है, सिक्स का एडजेसेंट वन है, तो वन और टू दोनों नहीं हो सकता, वन और टू दोनों नहीं हो सकता। सिक्स का एडजेसेंट तीन भी है तो तीन भी नहीं हो सकता। अब या तो चार होगा या तो पांच होगा, छह खुद का तो नहीं होने वाला, तो ये चार जब नहीं हो सकते, या तो चार होगा या तो पांच होगा। ऑप्शन में बी भी है और ऑप्शन में ऑप्शन डी पाँच है। तो इन दोनों में से कोई एक होगा इसका आंसर, ठीक है। अब देखो, अब इसको मैं लॉजिकली सॉल्व कर रहा हूँ। ये मैं दो को बेस पे ही रखता हूँ, दो जमीन पे रखा हूँ, एक जो है ना उसका लेफ्ट का दीवार बनेगा, ए जो है ऐसे लेफ्ट का दीवार बनेगा, इसमें एक लिखा हुआ है, ये दो है, और ये जो राइट सिक्स वाला है ना वो इधर का दीवार बनेगा उसका। दीवार समझ रहे हो ना, दो जो है बेस में लिखा हुआ है, दो जो है बेस पे लिखा हुआ है, टू जो है बेस में है, आधार में है, सिक्स वाला एक दीवार है लेफ्ट का, वन वाला उत्तर का दीवार हो गया, ठीक है। ये जो तीन है ना ये क्या हो जाएगा, दक्षिण का दीवार हो जाएगा, तीन जो है दक्षिण का दीवार हो गया, और जो चार है ना वो ऊपर चले जाएगा छत में, दो अगर जमीन पे है तो चार छत पे होगा, ठीक है। तो चार और छह फिर एक दूसरे के एडजेसेंट हो जा रहे हैं, तो ये पांच वाला है जो छह के अपोजिट बनेगा, पांच वाला है वो छह के अपोजिट बनेगा। इसको सॉल्व करने का एक ट्रिक है, मेरे को ट्रिक याद नहीं है इसलिए मैं ऐसे करके सॉल्व कर लिया। आंसर डी एकदम करेक्ट है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सत्ताईसवें नंबर पे। अब सत्ताईसवां भी बहुत आसान है, इस तरह क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया है आपसे। चार का स्क्वायर सोलह, एक का स्क्वायर एक, तो एक सौ इकसठ हो गया। दो का स्क्वायर चार, सात का उनचास, चार का स्क्वायर सोलह, तीन का नौ, तो वन सिक्सटी नाइन इसका आंसर हो जाएगा। अट्ठाईस चलते हैं। अब अट्ठाईस में देखें, यहाँ दो साइड, यहाँ तीन साइड, यहाँ चार साइड, पता नहीं क्या लॉजिक लग रहा है, शायद कुछ इस तरह का लॉजिक लग रहा है। यहाँ दो साइड है, एल में एक और दो, यहाँ तीन है और यहाँ चार है। अब इसमें देखते हैं, ये कुछ ऐसे खींचा है, फिर उसके बाद इसने इस प्रकार इसको क्रॉस कर दिया है, ठीक है। अब जो अगला बेस्ट लग रहा है वो ऐसे क्रॉस करने से आएगा, मतलब ऑप्शन बी, ठीक है। बाकी इसका आंसर कुछ और, डी तो आई आई थिंक नहीं होना चाहिए, सी भी आई थिंक नहीं होना चाहिए और ए भी आई थिंक नहीं होना चाहिए, बट मेरे अनुसार इसका आंसर बी है। व्यापम बताएगा इसका बेस्ट आंसर क्या है, उसके अनुसार क्या है, वैसे बी सही लग रहा है। अब देखो ये क्वेश्चन है, select the answer figure in which the question figure is hidden. अगर इसको देखोगे तो मुझे वाई वाई जैसा शेप बनाना है, तो ये देखिए ऐसा खींचा, यहाँ खींचा, यहाँ थोड़ा टेढ़ा हो जा रहा, तो ए नहीं हो सकता। बी में देखो वाई परफेक्टली बन रहा है और यहाँ तो वाई बन ही नहीं रहा है, यहाँ भी वाई नहीं बन रहा है, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, तो ऑप्शन बी करेक्ट है। अब पूछा गया in north east, if north east, पहले इसको खींच लेते हैं अपन ऐसे, ये नॉर्थ है तो ये साउथ होता है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, आप लोग को पता है इतना। ये वाला होता है व्हाट, नॉर्थ ईस्ट, ये क्या है, नॉर्थ ईस्ट है, तो ये वाला क्या है, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में है तो नॉर्थ वेस्ट है, समझ रहे हो। अब अब देखो मैं पिक पेन कलर चेंज कर लेता हूँ। अब देखो क्या बोल रहा है, if north east become north, अगर नॉर्थ ईस्ट को हम लोग नॉर्थ बोलेंगे And north west, north west को वेस्ट बोलेंगे, नॉर्थ वेस्ट को क्या बोलेंगे? West. So what will be east? East को क्या बोलेंगे उस केस में? अगर ये नॉर्थ है, ये नॉर्थ है, ये वाला नॉर्थ है तो ये वाला साउथ होगा, ये वेस्ट है तो ये वाला ईस्ट हो जाएगा। तो ये ईस्ट आपसे पूछा जा रहा है, जो पुराना ईस्ट है, जो पिंक कलर में, जो येलो कलर में लिखा है ना वो पुराना वाला है, और जो व्हाइट कलर में लिखा है वो नया वाला है। तो पुराना वाला ईस्ट क्या होगा? तो नॉर्थ और ईस्ट के बीच में है, तो ये क्या हो जाएगा? नॉर्थ ईस्ट हो जाएगा। ठीक है, सो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नॉर्थ ईस्ट। आया समझ में? ठीक है, क्वेश्चन में बोला गया है, क्वेश्चन में बोला गया है यदि नॉर्थ ईस्ट, यदि नॉर्थ ईस्ट को हम लोग नॉर्थ बोलेंगे, नॉर्थ ईस्ट को मतलब होता है उत्तर पूर्वी को हम लोग बोलेंगे उत्तर बोलेंगे, और नॉर्थ वेस्ट उत्तर पश्चिम को बोलेंगे वेस्ट। तो इस केस में ईस्ट को क्या बोलेंगे? ईस्ट को क्या बोलेंगे, है ना? What will be the east? East को क्या बोलेंगे? तो देखो ईस्ट किन के बीच में आ रहा है? नॉर्थ और ईस्ट के बीच में आ रहा है, तो नॉर्थ ईस्ट बोलेंगे। ओके, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। अब I think हमारा REASONING के 30 क्वेश्चन हो चुके हैं। अब आप लोग कमेंट करो और बताओ मेरे को कमेंट करके कि आपका कितना आंसर आ रहा है। कमेंट करो आप लोग, जल्दी से कमेंट करो आपके कितने आंसर आ रहे हैं। ठीक है, REASONING टफ है, इजी नहीं है, मैं आपको पहले बता दूं, REASONING टफ है। जिसका भी 20 तो भी सही हो जा रहा है ना, 20-22 सही हो जा रहा है, बहुत अच्छा नंबर लेके आएगा। 20 से 22 क्वेश्चन भी कर ले रहे हो, इससे ज्यादा कर रहे हो तो अच्छी बात है, और अच्छी बात है, लेकिन जिसका 20-22 भी हो जा रहा है बहुत अच्छी बात है। ठीक है, 2-3 तो दावा पत्ती लगेगा 2-3 क्वेश्चन में। चलिए कमेंट करना, आगे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।